Hello guys and welcome to my YouTube channel Technical Uttar Pradesh. दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप अपने realme c30 के फ़ोन में यहां पे होम स्क्रीन पर स्वीप डाउन करते हैं, आपका नोटिफिकेशन बार ओपन नहीं होता या सर्च बार ओपन नहीं होता, तो ये सेटिंग आप लोग कैसे करेंगे। दोस्तों सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में सेटिंग ओपन करना है। सेटिंग ओपन करने के बाद यहाँ पे आप लोगों को एक ऑप्शन देखने को मिलेगा home screen and lock screen magazine का ऑप्शन। इस ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। जिससे दोस्तों आप लोग इस ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोगों को कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे होम स्क्रीन की सारी सेटिंग हम लोग यहाँ से कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे बहुत से ऑप्शन आपको देखने को मिल रहे हैं। नीचे की तरफ आप लोग हल्का आएंगे तो यहाँ देखेंगे swipe down on home screen का ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल जा रहा है। इस पर जब हम लोग क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद यहाँ पे सर्च बार है। यहाँ पे अगर आप लोग सर्च बार सेलेक्ट कर देते हैं या नोटिफिकेशन बार सेलेक्ट कर देते हैं तो आप अपने होम स्क्रीन पे जाएंगे, वहाँ पे स्लाइड करेंगे तो यहाँ पे स्लाइड करने के बाद आपका सर्च बार ओपन होगा, नोटिफिकेशन बार जो ड्रावर सेट की नोटिफिकेशन ड्रावर ओपन होगा। चलिए मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मैं जो स्लाइड करता हूँ बीच में होम स्क्रीन पे भी करता हूँ, फिर भी हमारा नोटिफिकेशन ड्रावर ओपन हो जा रहा है। तो यहाँ पे सर्च बार करेंगे सर्च बार ओपन होगा, नोटिफिकेशन ड्रावर करेंगे तो नोटिफिकेशन ड्रावर ओपन होगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए एंड चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर दीजिए।